Airforce की तैयारी करने वाले धुरंधरों, मैथ की सारी टेंशन खत्म, क्योंकि Balloon Maths World 3 आपकी प्रिपरेशन करा रहा है मैथ की लूसेंट की बुक से, वो भी बिल्कुल फ्री। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को भी बताइए। हरात्मक श्रेणी, हरात्मक श्रेणी में हम लोग 25 क्वेश्चन तक लगा चुके हैं और आज आपको सबसे पहले सिखाना है कि 1 का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर, अगर इसको 16 पदों तक जोड़ना हो तो किस तरह से जोड़ेंगे। तो देखिए क्वेश्चन ये है कि अगर आप 1 का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर इस तरह से करते करते अगर इनको जोड़ दें 16 पदों तक, 16 पदों तक, और फिर अब चूंकि ये, ये माइनस में आपको दिख रहा है यहाँ पे, तो इसमें से अगर आप 2 का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, सॉरी 2 का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर इस तरह से करते करते अगर इसमें से माइनस कर दें, माइनस कर दें तो ये निकल जाएगा, ये निकल जाएगा। अब आपको इनको निकालना नहीं है बल्कि इनको रखना है, लेकिन माइनस में रखना है। तो ये जो आप माइनस कर रहे हैं 2 का स्क्वायर 4 का स्क्वायर, उसका अगर डबल माइनस करें, इसका अगर डबल माइनस करें, ये भी कितने पदों तक होगा? ये अगर पूरा 16 पदों तक है तो जब एक एक छोड़ के करेंगे तो वो 8 पदों तक होगा। 16 का आधा कर दीजिए, 8 पदों तक होगा। अगर ये पूरा 16 पदों तक है तो ये 8 पदों तक होगा। तो इस तरह से अगर आप ये 2 का वर्ग 4 का वर्ग इसमें से निकाल देते हैं तब तो ये पूरी तरह निकल जाएगा, लेकिन इनको निकालना भी है और माइनस में लाना है, माइनस में लाना है। देखिए यहाँ पे, तो इसको हम लोग कर देंगे डबल। अब 1 का स्क्वायर, 2 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर इस तरह से करते करते अगर 16 पदों तक आपको जोड़ना हो तो उसका फार्मूला होता है N N plus one, two N plus one by six, N N plus one, two N plus one by six. ये होता है 1 का स्क्वायर 2 का स्क्वायर से लगाए एन स्क्वायर तक जोड़ने का फार्मूला। लेकिन यहाँ पर आपको अगर 16 पदों तक जोड़ना होगा तो इस फार्मूले में एन की जगह 16 रख देंगे, तो 16, अब 16 में एक जुड़ेगा 17 और 16 दूना 32 हो जाएगा, 32 में एक जुड़ेगा 33 बटे छः, ये हो जाएगा इनका योगफल। अब देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, अगर आप यहाँ पे 2 का स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं, यहाँ पर कॉमन ले लेते हैं 2 का स्क्वायर, तब यहाँ पर बचेगा 2 का स्क्वायर कॉमन लेने पर यहाँ बचेगा 1 का स्क्वायर और यहाँ बचेगा टू का स्क्वायर। इसी तरह से अगले वाले टर्म में बचेगा थ्री का स्क्वायर और लगातार ये भी हो जाएंगे कितने पदों तक, आठ पदों तक। यानी कि यही स्क्वायर को जोड़ने वाला फार्मूला लगाना है, लेकिन इस बार आपको लगाना है आठ पदों तक। तो यहाँ पर कैंसिलेशन कीजिए, थ्री से इलेवन बार में, थ्री से टू बार में, टू एट जा सिक्सटीन, इलेवन एट जा एट्टी एट और एट्टी एट में अब करना है सेवनटीन से इंटू माइनस, ये देखिए ये फोर हो जाएगा, फोर टू जा हो जाएगा एट, और यहाँ पर फिर यही फार्मूला लगाएंगे तो इस बार एन की जगह आपको आठ रखना है, तो आठ गुणे आठ और एक जुड़ेगा नौ, और आठ दूनी सोलह और एक सत्रह, और ये अपान होगा सिक्स। फार्मूले में क्या है सिक्स, तो थ्री थ्री जा नाइन और थ्री टू जा सिक्स, फिर टू फोर जा एट। अब इन दोनों जगहों से आप सेवनटीन, यहाँ पर ये सेवनटीन है, सेवनटीन कॉमन ले सकते हैं और भी कॉमन ले सकते हैं, जितना ज़्यादा कॉमन ले लेंगे उतना आसानी से आपका कैलकुलेशन हो जाएगा। तो 88 यहाँ पर बचेगा 17 कॉमन लेने पर, और यहाँ पर बचेगा फोर थ्री जा ट्वेल्व और ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स, ट्वेल्व एट जा हो जाएगा नाइन्टी सिक्स। जब आप 88 में से 96 को माइनस करेंगे तो माइनस में बचेगा, तो minus one thirty six, minus one thirty six हो जाएगा आपका answer. Minus one thirty six जो भी ऑप्शन है उस पर आप लगा देंगे टिक। तो ये पूरा सॉल्यूशन आपके सामने है, कर लीजिएगा नोट। बढ़ते हैं आगे। अब देखिए ये चैप्टर है हरात्मक श्रेणी, लेकिन गलती से यहाँ पर एक क्वेश्चन दे दिया गया है गुणोत्तर श्रेणी का। ये आप देख रहे हैं टू बाई फाइव, फिर इसके आगे थ्री बाई फाइव स्क्वायर है और वापस टू आया है देखिए यहाँ पे, और थ्री के बाद फिर एक छोड़ के थ्री आया है और ये जा रहा है अनंत पदों तक। तो जब इसको जोड़ना होगा तो हम लोग करेंगे क्या कि टू वाले पदों को अलग छांट लेंगे, टू वाले पदों को अलग छांट लेंगे और थ्री वाले पदों को अलग छांट लेंगे। तो जब हम टू बाई फाइव लिखेंगे, टू बाई फाइव, फिर उसके बगल में टू बाई फाइव का क्यूब लिखेंगे, तो इनको हम अलग जोड़ लेंगे अनंत पदों तक। और अगर ये थ्री वालों को छांटा जाए तो पहला वाला क्या है, थ्री बाई फाइव का स्क्वायर, और फिर अगला वाला है थ्री बाई फाइव पे पावर फोर, ये भी गया है अनंत पदों तक। तो गुणोत्तर श्रेणी में कई इस तरह का क्वेश्चन आया था, हम लोग जोड़े थे, लेकिन अब गलती से हरात्मक श्रेणी में ये गुणोत्तर श्रेणी दे दिया गया है। तो अब देखिए ये ऐसी गुणोत्तर श्रेणी है पहला वाला, जिसका पहला पद है टू बाई फाइव, और बार बार मल्टीप्लाई हो रहा है। ऊपर तो देखिए वन का मल्टीप्लाई है और नीचे फाइव के बाद फाइव पे पावर थ्री हो गया, यानी दो फाइव बढ़ गया, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। ये हो गया पहले वाले की कहानी। और जो दूसरा वाला है, सेकंड वाला है, ये वाला, इसमें भी बार बार दो ठो फाइव बढ़ रहा है, तो आर इसका भी यही रहेगा, लेकिन इसका पहला पद है थ्री बाई फाइव का स्क्वायर यानी ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो यही आर इसके लिए भी काम आएगा, दूसरे वाले के लिए भी, समझ रहे होंगे इतना। अब चूंकि गुणोत्तर श्रेणी के अनंत पदों का योगफल होता है, गुणोत्तर श्रेणी में है ना दोनों सीरीज, बार बार एक ही चीज़ का गुणा हो रहा है, तो यह है गुणोत्तर श्रेणी। तो गुणोत्तर श्रेणी के अनंत पदों का योगफल होता है, आप गुणोत्तर श्रेणी पढ़ चुके हैं, A upon one minus R. तो अब इसी फार्मूले से जब पहले वाले को जोड़ा जाएगा तो ए की जगह लिखा जाएगा टू बाई फाइव और वन माइनस are की जगह वन अपान ट्वेंटी फाइव, और जब दूसरे वाले को जोड़ा जाएगा, ये वन है, तो थ्री बाई ट्वेंटी फाइव रखा जाएगा ए की जगह और वन माइनस are की जगह वन अपान ट्वेंटी फाइव। तो अब ये कैलकुलेशन आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ पर टू बाई फाइव है और माइनस करने पर बचेगा twenty four upon twenty five. जैसे पच्चीस से कम पच्चीस, तो पच्चीस में से एक माइनस होगा चौबीस, तो twenty four by twenty five यानी भाग को गुणे में बदलेंगे तो ट्वेंटी फाइव बाई उल्टा हो जाएगा ना, twenty five by twenty four, और प्लस यहाँ पर है थ्री बाई ट्वेंटी फाइव और यहाँ भी माइनस करने पर वही बचेगा twenty four upon twenty five. तो जब भाग को गुणे में बदलेंगे तो twenty five upon twenty four हो जाएगा। ये कट गया पच्चीस पच्चीस और तीन एक कम तीन, तीन अठे चौबीस, फिर यहाँ पर पाँच पचे पच्चीस और यहाँ पर कटेगा तो बारह बार में। अब बारह और आठ का एलसीएम होगा अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस और आठ छके अड़तालीस, तो अड़तालीस हो जाएगा एलसीएम। तो बारह चौक अड़तालीस, पाँच चार पचे बीस और आठ छके अड़तालीस, तो ये हो जाएगा छः, तो बीस और छः छब्बीस, छब्बीस बटे आ रहा है, पूरा कर दें आपके सामने, छब्बीस बटे ये आ गया अड़तालीस। अब इसको जब आप दो से काटेंगे तो बचेगा तेरह और दो दूनी चार, दो चौको आठ, तेरह बटे चौबीस हो जाएगा आंसर। तेरह बटे चौबीस वाले विकल्प पे लगा दीजिएगा टिक। और ये पूरा सॉल्यूशन आपके सामने, इसको जूम करके वीडियो को रोक के आप कर लीजिएगा नोट, और हम लोग बढ़ते हैं आगे। अगला वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, ये रहा आपके सामने, बड़ा ही बढ़िया क्वेश्चन है। अगर सिग्मा एन की वैल्यू है 210 तो सिग्मा एन स्क्वायर की वैल्यू कितनी होगी? तो सिग्मा एन है 210, तो देखिए सिग्मा एन अगर है 210 तो सिग्मा एन का फार्मूला आपको पता होना चाहिए, N N plus one by two. Sigma N का फार्मूला होता है N N plus one by two और ये है 210, तो यानी कि एन और एन प्लस वन बराबर होगा, दो को उधर भेज दे, तो इस दो को जब इधर भेजेंगे तो गुणा होके हो जाएगा 420। 420 सब लोग नहीं बोलना चाहते हैं, लेकिन नंबर नंबर ही होता है। 420, 420 हो गया। तो अब आपको क्या करना है, एन और एन प्लस वन यानी कि दोनों में एक का डिफरेंस है, तो 420 को ऐसे दो संख्याओं में तोड़ना है, ऐसे दो संख्याओं के गुणनफल में जिनका, जिनमें एक का अंतर हो। तो अगर आप थोड़ा सा सर्च करें, गुणनखंड वगैरह करें, तो आपको पता चलेगा कि 21 और 20, 21 और 20, 21 और 20 का गुणनफल 420 होता है। अब इधर क्या है, दो संख्याएँ जिनमें एक का अंतर है, इधर भी दो संख्याएँ जिनमें एक का अंतर है, लेकिन ये इधर वाले में ये छोटा है, एन जो है वो एन प्लस वन से छोटा है, तो ये इधर वाले के छोटे वाले के बराबर होगा, 21 के बराबर नहीं होगा, 20 के बराबर होगा, यानी एन का मान हो गया 20। अगर कोई हमको सिग्मा एन का मान दे दे तो हम एन का मान निकाल सकते हैं। एन का मान कितना होगा, 20। अब हम लोगों से पूछा गया था सिग्मा एन स्क्वायर, तो अब सिग्मा एन स्क्वायर जब पूछा गया है तो सिग्मा, अरे ये तो फैक्टोरियल लग गया, सिग्मा एन स्क्वायर होता है, फार्मूला है एन, अभी पिछले क्वेश्चन में यही लगा था, N N plus one two N plus one by six. तो अब आपको एन का मान मिल गया है तो एन की जगह रख देना है बीस, तो बीस गुणे बीस में एक जोड़ेंगे इक्कीस, और बीस दूनी चालीस और एक इकतालीस बटे छः, तो अब दो से काट दीजिए दस बार में, और दो तिहाई छः, फिर तीन सते इक्कीस, अब ये हो जाएगा सात इक्कम सात और सात चौक को अट्ठाईस, सात एक कम सात और सात चौक को अट्ठाईस और ये दस है तो एक जीरो यहाँ बढ़ जाएगा, यानी कि दो हज़ार आठ सौ सत्तर, दो हज़ार आठ सौ सत्तर वाले विकल्प पे लगा दीजिएगा टिक। तो फैक्टोरियल, बार बार फैक्टोरियल मुंह में आ रहा है, सिग्मा एन, सिग्मा एन से एन का मान मिल जाएगा बीस, और तब सिग्मा एन स्क्वायर का जो फार्मूला होता है उसमें एन की जगह रख देंगे बीस। इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। बढ़ते हैं आगे, इसको आप नोट कर लीजिएगा वीडियो रोक के जूम करके। उनतीसवां क्वेश्चन ये देखिए रहा आपके सामने, एन पदों का योगफल अगर five n square plus two n है तो द्वितीय पद, दूसरा पद क्या होगा। ये देखिए ये एन पदों का योगफल है, यानी कि ये एस एन है। अब अगर एस एन का मान आपको दे दिया जाए जो कि है five n square plus two n, तो इसकी मदद से दूसरा पद, दो पदों का योगफल नहीं, दूसरा पद कैसे पता लगाएंगे आप, दूसरा पद कैसे पता लगाएंगे, इसका तरीका देखिए। अगर ये एन पदों का योग है तो इसमें जब एन की जगह वन रखेंगे तो एक पदों का योग निकलेगा, टू रखेंगे तो दो पदों का योग निकलेगा, तीन रखेंगे तो तीन पदों का योग निकलेगा। अगर आप दो पदों के योग में से एक पदों का योग घटा दें, दो पदों के योग में से एक पदों का योग घटा दें तो आपको दूसरा पद पता चल जाएगा। ध्यान दीजिए, अगर दो पदों के योग में से एक पदों का योग निकाल दिया जाए, माइनस कर दिया जाए, तो हमको क्या पता चल जाएगा, दूसरा पद। अगर हमको पता लगाना होता दसवां पद, मान लीजिए हमको पता लगाना होता दसवां पद, तो हम क्या करते, दस पदों के योग में से नौ पदों के योग को घटा देते। अब अगर आपको पता लगाना है दो पदों का योग, तो यहाँ एन की जगह दो रख देंगे, तो दो का वर्ग होगा चार, चार पचे बीस और प्लस दो दूनी चार, फिर माइनस, जब वन रखेंगे तो वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव और प्लस टू वन जा टू। तो दो पदों के योग में से एक पदों का योग घटा दिया जाए तो दो पदों का योग यहाँ पर आ रहा है बीस और चार चौबीस, और एक पदों का योग आ रहा है पाँच और दो सात। चौबीस में से आपको सात घटा देना है, बचेगा सत्रह। तो सत्रह सही ऑप्शन है, सत्रह वाले ऑप्शन पे लगा देना है टिक। तो ये आप नोट कर लीजिएगा। और तीस ही क्वेश्चन है, तो अब हम लोग पहुंच गए आखिरी क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर तीस। ये देखिए क्वेश्चन आर बराबर पाँच, और ऊपर लिखा है दस, यानी यहाँ पर आर का मान पाँच से शुरू करना है और दस तक रखना है। आर की जगह कहाँ से शुरू करना है? पाँच से। पहले आर की जगह रखना है पाँच, फिर रखना है छः, फिर रखना है सात, फिर आठ, फिर नौ, फिर दस, दस तक रखना है। और सिग्मा, सिग्मा का मतलब है फिर इनको आपस में जोड़ देना है। तो फार्मूला क्या है? R square minus two R plus one. तो R square minus two R plus one में आपको आर का मान क्या रखना है? पहले पाँच, तो पाँच का वर्ग और माइनस दो गुणे पाँच और प्लस एक, फिर आपको छः रखना है, माइनस दो गुणे छः, आर की जगह छः, फिर आपको आर की जगह सात रखना है तो सात का वर्ग दो गुणे सात धन एक, फिर आठ नौ दस, बस दस तक ही रखना है तो मन करे पूरा रख सकते हैं। यहाँ से लगाए दस का वर्ग, फिर माइनस दो गुणे दस, तो दस तक आपको रखना है। इस, इसमें तो आर है नहीं, तो ये देखिए अब आपको कुछ ऐसा करना है, अब आपको पता लगाना है कि मान लीजिए पाँच के वर्ग से दस के वर्ग तक जोड़ना हो तो कितना आएगा। तो पाँच के वर्ग से अगर दस के वर्ग तक जोड़ना है तो तरीका देखिए, आप एक के वर्ग से लगाए दस के वर्ग तक जोड़ लीजिए और उसमें से एक के वर्ग से लगाए चार के वर्ग तक घटा दीजिए। अगर आपको पाँच के वर्ग से लगाए दस के वर्ग तक जोड़ना हो, ये दस का वर्ग है, दस के वर्ग तक जोड़ना हो तो आप एक से लगाए दस के वर्ग तक जोड़िए और फिर एक से लगाए चार के वर्ग तक जोड़ लीजिए, या दोनों घटा दीजिए तो पाँच के वर्ग से लगाए दस के वर्ग तक मिल जाएगा। अब वर्गों को जोड़ने का फार्मूला इसी क्लास में दो दो क्वेश्चनों में लग चुका है और पहले के क्लासेज में भी लग चुके हैं। अगर दस के वर्ग तक जोड़ना है तो एन, एन प्लस वन यानी कि ग्यारह, और फिर टू एन प्लस वन यानी दस रखना है इनकी जगह, तो दस दूना बीस और एक इक्कीस बटे दो बटे छः होता है, बटे छः होता है, माइनस अब चार तक जोड़ना है, एक का वर्ग दो का वर्ग चार तक जोड़ना है, तो फार्मूले में चार रखेंगे तो एन, एन प्लस वन, फिर टू एन मतलब चार दूनी आठ, टू एन प्लस वन यानी नौ बटे छः, तो यहाँ पर दो दूनी चार, दो तिहाई छः और तीन त्रिक्का नौ, और यहाँ पर सात तीन सते इक्कीस, तीन दूनी छः, दो पचे दस, तो पाँच सते पैंतीस और पैंतीस यानी तीन सौ पचासी। ग्यारह का जब गुणा करेंगे ना पैंतीस में तो तीन सौ पचासी आएगा। माइनस ये देखिए पाँच दूनी दस दूना तीस, तो तीन सौ पचपन घटा दीजिए, तीन सौ पचपन। तो ये आपको हम सिखाए हैं कि पाँच के वर्ग से लगाए और दस के वर्ग तक कैसे जोड़ा जाएगा, तो वो आ रहा है तीन सौ पचपन। अब यहाँ पर ये जो क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे थे, यहाँ पे ये पता चल गया कि इनको जोड़ने पर आएगा तीन सौ पचपन माइनस, अब यहाँ से दो कॉमन ले लीजिए और पाँच से दस तक जोड़ना है, तो पाँच से दस तक आप ऐसे ही जोड़ लेते तो फार्मूले जोड़ेंगे तो और टाइम लगेगा। अब ये पाँच से दस तक अगर जोड़ना है तो पहले फार्मूला लगाया जाए, एक से दस तक जोड़ा जाए, तो एक से दस तक जोड़ेंगे तो N N plus one by two, और फिर एक से चार तक जोड़ा जाए तो वन टू थ्री फोर तो ऐसे ही जोड़ सकते हैं, लेकिन फार्मूले से ही जोड़ना चाहते हैं तो N N plus one by two, यानी कि एक से दस तक जोड़ने पर आएगा पचपन और दो पचे दस, एक से चार तक जोड़ने पर आएगा दस, तो पचपन में से दस घटा देंगे तो बचेगा पैंतालीस, यानी पाँच से दस तक जोड़ने का आएगा पैंतालीस। और इस एक को आपको जोड़ना है पाँच से लगाए दस, मतलब ये पाँच से लगाए दस तक रखे हैं, यानी पाँच छः सात आठ नौ और एक और दस, यानी छः संख्याएं आप रखे हैं। तो ये एक कह के बार होगा छः बार। पाँच से दस तक ये मत समझिएगा कि पाँच संख्याएं हैं, पाँच से दस तक में छः संख्याएं हो जा रही हैं। गिनिए ऐसे, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है न, अरे हम तो एक से गिन दिए, पाँच से गिनिए, पाँच से, पाँच छः सात आठ नौ, नौ में ही पाँच हो गया, एक और दस, तो यानी कि टोटल कितनी संख्याएं हैं, छः संख्याएं हैं। तो एक को छः बार जोड़ेंगे तो छः आएगा। अब ये तीन सौ, ये पचपन है, तीन सौ पचपन माइनस पैंतालीस दूनी नब्बे और प्लस छः, तो नब्बे घटा दीजिए तीन सौ पचपन में से, तो बचेगा दो सौ पैंसठ और दो सौ होगा, तो बचेगा दो सौ पैंसठ। और दो सौ पैंसठ में छः और जोड़ना है तो हो जाएगा दो सौ इकहत्तर, यानी कि दो सौ इकहत्तर वाले ऑप्शन पे लगा देना है टिक। तो पूरा सॉल्यूशन आपके सामने कर दें इसको कर लीजिएगा आप नोट, वीडियो रोक के जूम करके इसको नोट कर लीजिएगा। देखिए पूरा सॉल्यूशन आपके सामने है। ये अलग से ग्यारह का गुणा किए थे, इसको नहीं नोट करना है। बाकी जो है मेन क्वेश्चन यहाँ पर रखे हैं और यहाँ पर हम निकाले हैं कि पाँच के वर्ग से लगाए दस के वर्ग तक जोड़ना है तो कैसे जुड़ेगा। ठीक, तो ये आपका हरात्मक श्रेणी भी ख़त्म हो गया। अब हम लोग बढ़ेंगे, जो हम लोगों का अगला चैप्टर है वो है कॉम्प्लेक्स नंबर, जो कि आठवां चैप्टर है। तो आठवां चैप्टर अगले क्लास से शुरू किया जाएगा।